को और बेहतर प्रत्याशी वहां खोजना चाहिए था, ये मैं सहमत हूं आपसे।
भाई इकतीस सीटों पर इस वक्त समाजवादी पार्टी आगे चलती हुई दिखाई दे रही है, थर्टी वन पर, तीन पर कांग्रेस पार्टी चल रही है।
नहीं, अगर ये होगा तो फिर अखिलेश अखिलेश यादव के लिए बहुत बड़ा, जिसको कहें ना कि देश भर में और सारे लोग गायब हो रहे हैं। आप सोचिए कि नवीन पटनायक उड़ीसा से कमजोर हो जाएंगे, जगन मोहन कमजोर हो जाएंगे, तो आप दो बहुत उस गठजोड़ के हिसाब से कहें तो एक अखिलेश यादव और एक उद्धव ठाकरे, दो लोग हैं जो अपना ग्राउंड होल्ड करते हुए दिख रहे हैं।
बिल्कुल। चिराग
एक्चुअली अगर बात
कांग्रेस तो कांग्रेस पार्टी यूपी में पांच सीटों पर आगे चल रही है इस वक्त, जिसमें से एक अमेठी नहीं है।
पासवान पांच में से चार सीटों पर पीछे चल रहे हैं।
एक अमेठी नहीं है,
नहीं है।
या तब सोचिए आप, रायबरेली के अलावा
तब ये ये रोचक होगा ये।
इसमें इसमें देखिए अभी तक जो स्थापित पार्टियां हैं देश भर में वो सारी इस चुनावों में हारती नजर आ रही थी।
चार सीट पर आगे है इस वक्त।
बंगाल के अंदर ममता जी नजर आ रही थी, अब देखते हैं क्या पोजीशन होती है। या उड़ीसा के अंदर नवीन पटनायक हार रहे थे। तीन पाँच महीने पहले चुनाव त, या तेलंगाना में हुआ, वहां पे भाजपा आगे जा रही थी। तो जो जो स्थापित पार्टियां ये सारी जब निकलती जा रही थी तो वहां पे अगर ये वाकई चुनाव के नतीजे यही निकलते तो अखिलेश का रिसर्जेंस जिसको कहते हैं वो वाकई आश्चर्यजनक होगा।
और देखिए यूपी के नंबर जब देश का सबसे बड़ा राज्य जब खींचता है तो ऊपर की टैली भी देखें नजर आने लगती है, ऊपर के नंबर भी
दो सौ पचासी।
ऊपर के नंबर एक तीन सौ
बदलने लगते हैं। तो मुझे लगता है कि यूपी का तो नंबर जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट है, वो आएगा तो वही तय करेगा।
तीन सौ दस के पार चली गई थी nda की टैली, घट करके दो सौ सत्तासी पर आ गई।
बिल्कुल।
यूपी का स्कोर बयालीस सैंतीस चल रहा है इस वक्त, बयालीस nda, सैंतीस इंडिया गठबंधन।
और देखिए अब आ, मतलब क्या नतीजे होंगे नहीं पता, लेकिन कैसरगंज से बृजभूषण शरण सिंह का बेटा करण भूषण हार रहा है। जिस तरह का अंदाज रहा, हर किसी को जिसको कहते हैं ना कि ठेंगे पे दुनिया, इस अंदाज में रहने वाला व्यक्ति अगर उसके सामने भारतीय जनता पार्टी ऐसी असहाय, मैं मानता हूं वो जीत जाएगा। मेरा मानना है कि करण भूषण हर हाल में जीत जाएंगे, लेकिन क्या लोगों को जीतना
मैं हर्षवर्धन जी एक और इंटरेस्टिंग खबर इस वक्त बता देती हूँ।
अयोध्या में
चाहिए ऐसे लोगों को?
यूपी की बात करें, मैं बस लौट रही हूं आपके पास, यूपी की बात करें तो देखिए एक फेरबदल हमें अयोध्या में जरूर देखने को मिल रहा है।
अयोध्या में
अयोध्या में समाजवादी पार्टी आगे हो गई है। देखिए अभी तक आपको यहां पर भगवा रंग नजर आ रहा होगा, लल्लू सिंह को तीसरी बार मैदान में उतारा गया है, लेकिन फिलहाल यहां से ट्रेंड में जो शुरुआती रुझान है उसमें समाजवादी पार्टी आगे चल रही है, यानी कि समाजवादी पार्टी
अयोध्या में समाजवादी पार्टी आगे।
लालू सिंह वाला ना, हाँ।
ने लीड ले ली। और जैसे ही उत्तर प्रदेश के इन रुझानों में फेरबदल होता है, जो ओवरऑल टैली है उसमें भी कहीं ना कहीं फेरबदल हो जाता है। देखिए बाराबंकी, अयोध्या, अंबेडकर नगर, बहराइच और कैसरगंज, यहाँ पर आपको इंडिया गठबंधन का जो दबदबा है वो फिलहाल शुरुआती रुझान में नजर आ रहा है। दो सीटें श्रावस्ती और गोंडा की बीजेपी जरूर इन पे लीड कर रही है। डुमरियागंज में फिर आपको समाजवादी पार्टी नजर आ रही होगी, यानी अखिलेश यादव और राहुल गांधी मिलकर चुनाव लड़े, दो लड़कों की जोड़ी कही जा रही थी कि फ्लॉप पिक्चर है। अभी कम से कम शुरुआती रुझान ये बता रहे हैं कि फ्लॉप पिक्चर तो ये साबित नहीं हो रही। अब जब नतीजों में कन्वर्ट होगा तो क्या होगा ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा।
ठीक बात।
लेकिन इन सीटों पर, अयोध्या पर हर्षवर्धन जी, उम्मीद थी कि समाजवादी पार्टी लीड ले
नहीं,
नहीं
सकती है?
कतई कतई नहीं थी।
नहीं, कतई नहीं थी।
मैं पहले दिन से, जिस दिन ये टिकट हुआ था, कहानी कुर्सी की में मैंने जो राय रखी थी फिर से दोहरा रहा हूं, लल्लू सिंह जी को टिकट नहीं देना चाहिए था। बड़े नेता हैं भारतीय जनता पार्टी के, बहुत कुछ उन्होंने किया है, लेकिन हर किसी का एक वक्त होता है, अगर उस वक्त के बाद आप निर्णय नहीं ले पाते तो उसका नुकसान होता है। अयोध्या तो पांच लाख के मार्जिन से जीतने वाली सीट थी, जो काम हुआ है वो अकल्पनीय है। हम लोग तो बगल के जिले प्रतापगढ़ के हैं तो हम जानते हैं, और वहां अगर किसी भी समय भारतीय जनता पार्टी पीछे जा रही है तो ये भारतीय जनता पार्टी की रणनीतिक चूक होगी।
राजस्थान में दस सीट पे कांग्रेस आगे चल रही।
हरियाणा में सात सीटों पे कांग्रेस को आगे कर दिया, तीन सीटों पे बीजेपी आगे खाली।
तो।
हरियाणा में ये बहुत।
देखिए आरएलडी भी अब बिजनौर में नजर आने लगी है। इसी फैक्टर पे मैं बात करना चाह रही थी जब मैं पश्चिमी उत्तर प्रदेश की बात कर रही थी कि आरएलडी के आने से, जयंत चौधरी के आने से कोई फायदा होता हुआ फिलहाल तो नजर नहीं आ रहा है भारतीय जनता पार्टी को।
हाँ देखिए, मुजफ्फरनगर और मेरठ ये दो सीटें अभी पीछे चल रही हैं और ये थोड़ा सा जिसको हम कहते हैं ना, अगर मेरठ में अरुण गोविल जो राम का कैरेक्टर करते हैं रामायण में।
हम्म।